So hey guys welcome back to another video. तो दोस्तों फाइनली काफ़ी इंतज़ार के बाद OnePlus 9RT का ऑफिशियली launch date confirm हो गया है। जी हाँ दोस्तों, ये स्मार्टफोन 14 जनवरी को लॉन्च किया जाएगा। हालांकि ये स्मार्टफोन को दिसंबर में लॉन्च करने वाले थे, लेकिन कलर OS 12 में काफ़ी बग्स देखने को मिला, तो इस वजह से इसका लॉन्च डिले कर दिया गया। और इसके साथ OnePlus Buds Z2 को भी लॉन्च करने वाले हैं एंड यहाँ पर इसकी काफ़ी सारी स्पेक्स सामने आ चुकी है। तो आज इस वाली वीडियो में OnePlus 9RT की specification और प्राइस के साथ launch date के बारे में बात करेंगे। और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हम ऐसे ही टेक वीडियो आपको फ्यूचर में दे सके। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके डिस्प्ले के बारे में। तो यहाँ पर एक Samsung E4 Super AMOLED display देखने को मिलेगी, जो कि फुल HD plus resolution के साथ आएगा, जहाँ पर डिस्प्ले का साइज 6.62 इंच का होगा, जिसके साथ 120 twenty hertz refresh rate and 600 hertz का टच सैम्पलिंग रेट का सपोर्ट दिया जाएगा, जो कि काफ़ी कमाल की बात है एंड ओवरऑल डिस्प्ले वाइज काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन रहेगा। फ्रंट साइड में आपको एक सिंगल पंच होल जो कि टॉप लेफ्ट कॉर्नर में दिया गया है, जिसके अंदर 16 मेगापिक्सल Sony IMX471 sensor वाला सेल्फी कैमरा देखने को मिलने वाला है। चलिए और बात कर लेते हैं इसके रियर कैमरे के बारे में। तो इसके रियर साइड में आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, जिसका मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का होगा, जिसमें Sony IMX766 sensor use किया जाएगा। एंड ये सेंसर अभी OnePlus Nord 2 में भी देखने को मिला था और इसमें आपको OIS का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। प्लस 16 मेगापिक्सल का ultra wide angle lens plus 2 megapixel का टेली मैक्रो लेंस देखने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर कैमरा सेटअप काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो इसमें आपको Qualcomm की तरफ से Snapdragon triple eight का पावरफुल 5G चिपसेट देखने को मिलेगा। एंड ऑलरेडी ये चिपसेट आप कई सारे स्मार्टफोन में देख चुके हैं, जो कि अपने आप में ही काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है और काफ़ी कमाल की परफॉर्मेंस दे देगा। हालांकि इसमें आपको हीटिंग का इशू देखने को मिलेगा। एंड स्टोरेज यहाँ पर आपको six G B, eight G B and twelve G B के RAM variant and storage two fifty six G B तक का up to top end variant देखने को मिलने वाला है। L P D D R five RAM और स्टोरेज टाइप के लिए U F S three point one का सपोर्ट दिया जाएगा। और इस डिवाइस में आपका गेमिंग एक्सपीरियंस नेक्स्ट लेवल तक का होगा और ये लेटेस्ट कलर OS 12 पर रन करेगा। तो परफॉर्मेंस वाइज कलर स्मार्टफोन होने वाला है। और अगर बैटरी और चार्जिंग की बात करते हैं तो इसके अंदर 4500 mAh की बैटरी देखने को मिलेगी और इसको चार्ज करने के लिए 65 वाट के फास्ट चार्जर का सपोर्ट दिया जाएगा। बाकी बेसिक फीचर की बात करते हैं तो इसमें आपको in display fingerprint scanner and type C port का सपोर्ट मिलेगा, बट यहाँ पर 3.5 mm ऑडियो जैक देखने को नहीं मिलने वाला है। फाइनली बात कर लेते हैं इसकी launch date और प्राइस की। तो ये स्मार्टफोन 14 जनवरी को लॉन्च कर दिया जाएगा और दोस्तों इसकी बेस वेरिएंट की प्राइस अराउंड 40,000 से लेकर 45,000 के आसपास देखने को मिल सकती है। और वैसे आपको क्या लगता है ये स्मार्टफोन की प्राइस कितनी हो सकती है, कमेंट में बताइएगा ज़रूर। क्या आप लोग इस स्मार्टफोन के लिए एक्साइटेड हैं? इसके अलावा अगर आपका और कोई क्वेश्चन है तो आप बेझिझक पूछ सकते हैं। बस इतना ही था इस वाले वीडियो के लिए। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।